हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2023 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, कैसे छोटी-छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को काफ़ी हद तक बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2023 की Love Tarot Reading. लियोस, आप लोगों के लिए देखें कि August 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं death, rebirth and second guessing. और ये कार्ड्स कहते हैं कि पीछे जो भी आपके और आपके Partner के बीच में हुआ या फिर आपके पर्सनल एक्सपीरियंसेस रहे, उसी के बेसिस पर या फिर उन्हीं के बारे में सोचते हुए आप कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये एंडिंग बिगनिंग सब लियोस के लिए डिफर करेगी। कुछ लियोस के लिए सिंपली हो सकता है कि पुराना कोई कनेक्शन you know है या था, उसको आप ख़त्म करना चाह रहे हैं और नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं। और देखिए ये पुराना कनेक्शन भी सब लियोस के लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए सिर्फ हो सकता है कि मेंटल लेवल पे आप उनसे कनेक्टेड थे, कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकल लेवल पे या फिर इमोशनल लेवल पे आप उनसे कनेक्टेड थे या फिर हैं और उसको आप एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए कोई आदत हो सकती है, कोई बिहेवियर हो सकता है और कुछ के लिए देखिए करंट Relationship से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है जिसको आप एंड करके एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और इतना आसान आपके लिए नहीं हो रहा है। कहीं you know हो सकता है पीछे आप बहुत इनडिसाइसिव और इन एक्शन वाली एनर्जीज में थे, जहाँ पे डिसीजन लेना चाह रहे थे नहीं ले पा रहे थे, कुछ चीज़ों को आप देख के अनदेखा कर रहे थे, सुन के अनसुना कर रहे थे और कहीं मिड अगस्त में आपको ऐसा लग सकता है बस अब बहुत हो गया, आप चीज़ों को नहीं इग्नोर कर सकते हैं, आप चीज़ों को नहीं अवॉइड कर सकते हैं, आपको फाइनली एक्शन लेना है, आपको फाइनली डिसीजन लेना है, नहीं तो जो भी इश्यूज मसले हैं वो और ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। और कहीं देखिए अपने आप को इन एक्शन, इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जी से आप बाहर तो निकाल रहे हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए आइसोलेटेड एंड अलोन का कार्ड कहता है कि एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं या फिर चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ लियोस के लिए ये भी हो सकता है आप Relationship में हैं लेकिन एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है एक फिजिकल डिस्टेंस या तो आप क्रिएट कर रहे हैं या फिर देखिए ये मेंटल इमोशनल लेवल पे भी डिस्टेंस हो सकता है, या तो आप क्रिएट कर रहे हैं या फिर हो रहा है। और देखिए इसीलिए या फिर अदरवाइज भी यहाँ पे टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो पीछे आपने बहुत एक प्रेशर, बहुत एक बर्डन महसूस किया और कहीं आप उसमें से खुद को एंड अगस्त में बाहर निकालना चाह रहे हैं, या फिर जो भी हो रहा है उसकी वजह से काफ़ी एक प्रेशर, काफ़ी एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए आउटसाइड इन्फ्लुएंसेस का कार्ड कहता है आपको मन ही मन ऐसा लग सकता है कि जो भी you know आपके साथ हो रहा है या फिर आपके Relationship में हो रहा है, आउटसाइड इन्फ्लुएंस की वजह से हो रहा है, यानी कि एक्सटर्नल लेवल पे कुछ चीज़ें हो रही हैं जिसकी वजह से या तो आप परेशान हो रहे हैं, आप you know stressed हो रहे हैं, या फिर इस Relationship में इश्यूज मसले हो रहे हैं। और अब देखते हैं लियोस की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पर अनरिक्वेटेड लव का कार्ड कहता है कि कहीं उनको ऐसा लगता है मन ही मन कि उनको आपसे वो प्यार नहीं मिला, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि जितना प्यार उन्होंने आपसे किया आपने कहीं उनको उतना वापस नहीं दिया। देखिए लियोस, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा हुआ होगा, यहाँ पर you know unrequited love का कार्ड आपके Partner के लिए कहता है कि ऐसा वो महसूस कर रहे हैं। कुछ लियोस के लिए हो सकता है लियोस की आप भी उनसे बहुत प्यार करते हैं लेकिन वो आपके प्यार को नहीं देख पा रहे हैं, नहीं समझ पा रहे हैं। और कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि वाकई में आपके मन में वो एक प्यार मोहब्बत Partner के लिए नहीं है जो कि आपके Partner के मन में आपके लिए है। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कुछ भी हो सकता है, या तो ऐसा वाकई में हो रहा है या फिर आपके Partner को लग रहा है ऐसा हो नहीं रहा है। लेकिन यहाँ पे अगेन एंड अनरिक्वेटेड लव का कार्ड कहता है उनको ऐसा लग रहा है कि भाई आपसे उनको वो वापसी नहीं मिली या फिर आपसे उनको वो प्यार नहीं मिला जो वो एक्सपेक्ट कर रहे थे या फिर वो जो डिज़र्व करते हैं, या फिर जितना प्यार उन्होंने आपको किया आपने उनको नहीं किया। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं उनका कॉन्फिडेंस आप पे, इस Relationship पे, खुद पे कम हो रहा है। वो नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाहते हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन नहीं लेकर जा रहे हैं या फिर नहीं लेकर जा पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पे द वर्ल्ड का कार्ड भी एंडिंग बिगनिंग की बात करता है, तो कुछ चीज़ों को एंड करके नए सिरे से एक नई बिगनिंग, एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। ये सब लियोस के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि you know जो भी इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में अगर चल रहे हैं उनको एंड करके फ्रेश स्टार्ट आपके साथ करना चाह रहे हैं, या फिर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से इश्यूज हैं उनको एंड करके एक नई बिगनिंग आपके साथ करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए समथिंग्स आर बेटर अननोन का कार्ड कहता है कि वो कुछ चीज़ों को इग्नोर करने के लिए रेडी हैं, कुछ चीज़ों को अवॉइड करने के लिए रेडी हैं, कुछ चीज़ें उनको नहीं पता हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि वे नहीं जाने तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जानेंगे तो तकलीफ़ होगी और you know इसीलिए कहीं you know उनको इग्नोर करते हुए दिख रहे हैं और एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। There is potential but needs to work का कार्ड कहता है कि कहीं उनको इस चीज़ का एक एहसास हो रहा है कि इस Relationship पे अगर थोड़ा सा भी वो एफर्ट करेंगे और एफर्ट करेंगे, मैं कहूँगी थोड़ा सा भी वर्क करेंगे तो इस Relationship में बहुत पोटेंशियल है। ये Relationship उनकी लाइफ में बहुत एक लव, प्यार, मोहब्बत ला सकता है और इसीलिए शायद या तो वो ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, थोड़े से you know situation circumstances को ओवर कंट्रोल करना चाह रहे हैं, डोमिनेटिंग और कंट्रोलिंग भी हो रहे हैं, या फिर देखिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना तो चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं, शायद उतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं लियोज़ की अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अगस्त मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं overcoming obstacles and four of cups reverse. और ये कार्ड कहते हैं कि कुछ इश्यूज, कुछ मसले कुछ टाइम से या अगस्त स्टार्टिंग में, अगस्त मंथ में रह रहे हैं, जिनको डीपर लेवल के लिए या फिर मन ही मन आप दोनों ओवरकम करना चाह रहे हैं, आप दोनों you know उनको डील करना चाह रहे हैं, लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स आप दोनों ही नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। क्योंकि आपके लिए देखिए अगस्त स्टार्टिंग के लिए डेथ का कार्ड है जो कि एंडिंग बिगनिंग की बात करता है और पैसिव एनर्जीज की बात करता है। और आपके Partner के लिए भी टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि वो चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर तो जाना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, उतना कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं और एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। जो अच्छी चीज़ें हैं उनको भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। मिड अगस्त के लिए king of cups and patience is required के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं एक प्यार मोहब्बत आप दोनों ही एक दूसरे के लिए किसी न किसी लेवल पे महसूस कर रहे हैं, लेकिन इस चीज़ का भी एहसास है कि थोड़ा-सा सब्र से चीज़ों को डील करने की ज़रूरत है, थोड़ी-सी पेशेंस रखने की ज़रूरत है। और कहीं देखिए यही पेशेंस या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रखना चाह रहे हैं या फिर रख रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी हर्मिट का कार्ड कहता है कि बहुत कुछ हलचल, बहुत कुछ एक्टिविटी इस Relationship में नहीं होती हुई दिख रही है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं, एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन चाह रहे हैं। और इस टाइम पीरियड पे अगर लियोज आपको ऐसा लगे कि भाई आप क्या करें, क्या आपको पहल करनी चाहिए, क्या आपको एक इनिशिएटिव लेना चाहिए चीज़ों को इम्प्रूव करने का या फिर बातचीत शुरू करने का, तो यहाँ पर देखिए you can make the first move का कार्ड आपको क्लियर इंडिकेशन देता है कि यस, आप पहले इनिशिएटिव ले सकते हैं, या फिर अगर आपके मन में ये थॉट आए तो ज़रूर आप एक पहला कदम लें चीज़ों को ठीक करने के लिए। आप you know initiatives लें, आप जो भी एक्शन रिक्वायर्ड है वो लें चीज़ों को ठीक करने के लिए, और आप ऐसा करेंगे तो डेफिनेटली किसी लेवल पे किसी तरीके से आप चीज़ों को बेहतर भी कर पाएंगे। तो ये था लियोज़ आप लोगों के लिए August 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।